हे नमस्कार दर्शक बंधु, मैं सोमेन। तो आज की इस वीडियो में आप सभी दर्शक बंधुओं को बताएंगे lovebirds को लेकर जो मेन प्रॉब्लम होती है, lovebirds का आई प्रॉब्लम होता है, देखने को मिलता है हर साल, इस सीज़न पे ये सबसे ज़्यादा होता है। तो इसका आ, क्या करेंगे कि आई प्रॉब्लम ना हो, हंड्रेड परसेंट तो मैं नहीं बता सकता मतलब कि नहीं होगा, बट कुछ टिप्स आपको दूंगा जो मैं जो जो अप्लाई किया था, आपको आई आशा करता आई प्रॉब्लम का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। जो सेटअप वाले हैं, ब्रीडर है, उनको तो आई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन जो लोग फर्स्ट टाइम लव बर्ड खरीदते हैं उनको ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा फेस करते हैं ये, ये लोग, क्योंकि बर्ड ब्रीडर के पास उतना आई प्रॉब्लम नहीं होता, क्योंकि बर्ड उसका ही है, उसके पास है, उसका सेटअप का है, बर्ड कहीं पे जा नहीं रहा है। बट आप जब बर्ड को सेल करते देते हो या बाय करते हो कि ब्रीडर से जब लेके जाते हो सौ किलोमीटर पचास किलोमीटर दूर कहीं पे, फिर वहाँ पे जाके प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो इतने दिनों में जो मैंने जाना है आई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन और क्यों होती है, आ, थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट भी आपको बताएंगे। तो देखिए, फर्स्ट जो आपको अगर आप lovebirds का सेटअप स्टार्ट करना चाहते हैं, ब्रीडिंग फार्म लव बर्ड का बनाना चाहते हैं या एक दो पेयर शौक में रखना चाहते हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप lovebirds को ख़रीदने का एक टाइम होता है, मतलब कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये जो तीन चार महीना है, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, ये तीन महीना चार महीने के अंदर ही आपको अगर lovebirds का सेटअप स्टार्ट करना है तो खरीद लीजिए, किसी ब्रीडर से या कहीं से पेट शॉप से मिल रहा है तो ले लीजिए। बर्ड को अच्छे से चेक करके, आग बाग पॉक्स हुआ है कि नहीं, सब कुछ अच्छे से चेक करके आप ले लीजिए। फिर आप अपना बर्ड को एडल्ट कीजिए, बड़े से केज में, फ्लाइंग केज में छोड़कर अच्छा अच्छा फूड दिए, बर्ड को रेडी कीजिए नेक्स्ट साल, अगले साल ब्रीडिंग के लिए। बट जब दिसंबर के बाद जनवरी आ जाता है, जनवरी के बाद जब फरवरी आ जाता है, तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये सब महीनों में lovebirds का चिक्स को बाय मत कीजिए। तो क्या होता है, ये जो टाइम होता है, ये सीज़न चेंज का टाइम होता है। तो इस टाइम lovebirds का जो बेबी होता है, ब्रीडर के पास कुछ नहीं होता। ब्रीडर से आप जब लेके आओगे तो बर्ड लोगों का पता नहीं क्या होता है, आंख में से पानी गिरने लगता है ऑटोमेटिक। तो बहुत बार क्या है, मच्छर काटने की वजह से पॉक्स भी देखने को मिलता है, और पॉक्स एक वायरस है, बहुत बार मच्छर ना काटे भी तब भी ये पॉक्स देखने को मिलता है। ये एक अलग टॉपिक है, तो मैं आई प्रॉब्लम के बारे में बात कर रहा हूँ। तो देखिए, ये जो आंख में पानी गिरता है ऑटोमेटिक, तो इसका आ, पता नहीं क्यों होता है, सीज़न चेंज की वजह से टेम्परेचर अप डाउन हुआ है, या फिर एक जगह से दूसरी जगह आया है, या फिर बहुत बार ऐसा भी होता है आप लोग बर्ड को लेके आके तीन फुट बाई डेढ़ बाई डेढ़ के केज में बीस बर्ड, पंद्रह बर्ड, दस बर्ड रख देते हो, इसकी वजह से भी आंख में से पानी गिरता है। वो लोग लड़ाई झगड़ा करते हैं, आंख में काटते हैं और आंख में से पानी गिरता है। तो एक जगह बहुत सारा बर्ड देखेंगे केज में इकट्ठा हुआ है, वहाँ उस उससे भी पानी गिरता है। तो एक केज है तीन बाई डेढ़ फीट बाई डेढ़ फीट का, या तीन फीट बाई बारह इंच बाई बारह इंच का, इस टाइप के केज में आप पाँच से छः बर्ड को रखिए और एडल्ट कीजिए, कलर कीजिए नेक्स्ट सीजन पे बिठाने के लिए। इससे ज़्यादा बर्ड मत रखिए, चार से छः बर्ड।
चार फीट बाई दो फीट बाई दो फीट का अगर केज है तो उसमें आप मेरे ख्याल से आठ बर्ड रख सकते हैं। आठ बर्ड, चार पेयर बर्ड बेस्ट है। फ्लाइंग केज की मैं बात कर रहा हूँ तो एडल कीजिए और फिर आप सेपरेट केज में या बड़े कॉलोनी में बिठाइए, नो प्रॉब्लम। दस बाई दस का अगर रूम है तो मेरे ख्याल से इसमें आप बीस पेयर से पंद्रह पेयर रख सकते हैं या उससे थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। आ, थोड़ा उसको देख के कीजिए, बर्ड ना ज़्यादा लड़ाई झगड़ा ना करे। तो काटते हैं वो एक दूसरे को तो पानी गिरता है। तो बेस्ट है जो फर्स्ट मैं बोला कि अगर आपको लव बर्ड बाय करना है, सेटअप स्टार्ट करना है तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये सब सीज़न में बर्ड्स को बाय कर लीजिए। किसी से लेना है तो ले लीजिए, उसके बाद मत बाय कीजिए। बर्ड का जो चिक है, क्योंकि उस टाइम के बाद जितने भी बर्ड है आप बाय करेंगे तो वो सारे बर्ड में आई प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है। इसीलिए क्या है कि <clears throat> पहले पहले ही हम लोग कोई भी लोग इसको सॉल्यूशन नहीं ढूंढ पाए थे, बट हमें अभी हम सब लोगों को समझ में आ रहा है <clears throat> कि जनवरी फरवरी के बाद से जितना भी बर्ड है उन लोगों में आई प्रॉब्लम देखने को ज़्यादा मिलता है। इसीलिए आप देखेंगे कि अभी जो है lovebirds का मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन चल रहा है, मतलब कोई भी खरीद नहीं रहा है, कोई भी मार्केट में पेट शॉप में कहीं भी, भी ज़्यादा लोग नहीं खरीद रहे, और खरीद भी रहे हैं तो प्राइस बहुत ज़्यादा कम करके खरीद रहे हैं। तो सब लोगों को मालूम चल चुका है कि जनवरी के बाद से, फरवरी के बाद से बर्ड में ये आई प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलता है। तो अभी अभी सॉल्यूशन क्या है, आपको कारण बता दिया आ, कि ये इस तरीके से होता है, मुझे जो लगा है। अब सॉल्यूशन के बारे में बात करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट कंपनी के आई ड्रॉप्स होते हैं, एंटीबायोटिक्स होते हैं जो हम लोग बर्ड को प्रोवाइड करते हैं आई प्रॉब्लम होने के बाद, ताकि बर्ड जल्द से जल्द ठीक हो, रिकवर हो। तो बहुत डॉक्टर हैं, पेट्स डॉक्टर, बर्ड्स के डॉक्टर, एनिमल के डॉक्टर जो भी हैं, तो हम लोग उनके पास जाते हैं क्लिनिक में, वो कुछ मेडिसिन देते हैं। हम कोई अगर सीनियर ब्रीडर है या जिससे हम बाय बाय करते हैं तो उनसे पूछते हैं, वो लोग अपने अपने experience के हिसाब से आई ड्रॉप सजेशन करते हैं। तो ये एक आई ड्रॉप है बेटनीसॉल, 20 से 25 रुपये लेता है, स्टेरॉयड वाला आई ड्रॉप है। तो ये जो स्टेरॉयड वाला आई ड्रॉप होता है ये गेटिक्विन पी नाम का एक है, अस्सी नब्बे रुपये शायद लेता है, और ये एक बेटनीसॉल एन, ये आई ड्रॉप है। तो ये इस टाइप का जो आई ड्रॉप है ये बहुत ही पावरफुल होता है, स्टेरॉयड दिया हुआ होता है, बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, ड्रग्स टाइप का कुछ है। तो अगर बर्ड में फर्स्ट फर्स्ट मतलब आप लेके आए देख रहे हैं कि फर्स्ट फर्स्ट आँख आँख में से पानी निकल रहा है lovebirds के बेबी में, तो एक दो ड्रॉप आप दिन में दो बार करके डाल सकते हैं, एक दो दिन के लिए, ज़्यादा नहीं, एक दिन दो दिन डाले ठीक है। तो आप देखेंगे अगर बर्ड का आँख ठीक हुआ तो ठीक, वरना इसको कंटिन्यू मत कीजिए। इस टाइप का जो आई ड्रॉप होता है स्टेरॉइड दिया हुआ होता है, ज़्यादा कंटिन्यू मत कीजिए, तीन चार दिन कंटिन्यू मत कीजिए। करने से क्या होता है, बर्ड्स की आँख में से छोटा जान है और मेडिसिन बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो मेडिसिन में जो भी ड्रग्स है, जो भी केमिकल वगैरह है तो बर्ड को आँख को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है। और बर्ड का आँख जो है कि एक स्टेज पे है जहाँ पे वो रिकवर नहीं होना चाहता है, नहीं हो पा रहा है। तो क्या है कि एक छानी हो जाता है। हम लोग जैसे बंगाल में छानी बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में हिंदी में शायद छल्ली ऐसा कुछ बोलते हैं। एक वाइट टाइप का एक लेयर बन जाता है आँख में से, जो इंसान को भी होता है, वो काटने पड़ता है, ऑपरेशन करना पड़ता है, वो ऐसा बर्ड के आँख में हो जाता है, एक वाइट टाइप का लेयर बन जाता है लव बर्ड के आँख में। तो ये इस मेडिसिन को ज़्यादा यूज़ करने के वजह से होता है। तो <clears throat> फिर बर्ड का आँख तो ठीक हो जाता है, बट वो जो <clears throat> वाइट जो लेयर बनता है वो लेयर ठीक नहीं होता है, वो ज़िंदगी भर रहता है और बर्ड धीरे धीरे उस आँख से देख नहीं सकता, दूसरा आँख से देख सकता है, बट वो आँख धीरे धीरे अंधा हो जाता है। तो इस टाइप का जो स्टेरॉयड वाला आई ड्रॉप है, मैं शायद वीडियो में बहुत बार बोला हूँ, सजेशन किया भी हूँ, बेस्ट है, मतलब एक दो दिन एक दो ड्रॉप यूज़ करने से ठीक हो जाता है, लेकिन बहुत बार ठीक नहीं होता है, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं और बर्ड का आँख धीरे धीरे ख़राब होने लगता है। तो मैं आपको यही यही रिकमेंड करूँगा कि इस टाइप का अगर आई ड्रॉप आप यूज़ करते हैं तो एक दिन दिन में दो बार या दो दिन, टोटल चार बार आपने यूज़ किया, अगर बर्ड का आँख देख रहे हैं ठीक नहीं हो रहा है तो छोड़ दीजिए। बर्ड को बड़े से केज में रखिए, डिस्टर्ब मत कीजिए। मतलब तीन बाई डेढ़ बाई डेढ़ के केज में ज़्यादा से ज़्यादा आप छः बर्ड रखिए, चार बर्ड रखिए। बर्ड अगर ठीक हो, मतलब ठीक ठाक हो रहे हैं तो ठीक है, बट उसके ऊपर उस डोज को कंटिन्यू मत कीजिए। मैं एक मेडिसिन आपको रिकमेंड करूँगा। मैं वीडियो इसलिए लंबा कर रहा हूँ क्योंकि जिन जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वही लोग इतना तक आएंगे, वरना बीच में लोग छोड़ जाएंगे। तो मैं बहुत दिन से आ, करते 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 इस मेडिसिन पे आया हूँ। ये वाला मेडिसिन, ये एक एनिमल का मेडिसिन है, मतलब फेड मेडिसिन। ये ये वाला मेडिसिन आपको कहीं पे नहीं मिलेगा, किसी ह्यूमन मेडिकल स्टोर पे नहीं मिलेगा, होम्योपैथिक आयुर्वेदिक पे नहीं मिलेगा। ये वेट वाला जो दुकान होता है डॉग्स का, कैट्स का, बर्ड्स का, तो वो वेट वाले मेडिसिन शॉप पे ये आपको मिलेगा। आ, इसका पिक्चर वगैरह मैं इसकी यहाँ पे डाल दे दूंगा, ये ज़रा देख लीजिए, ठीक है। और इसके साथ एक बक्सा में आता है और गाय भैंसों को ये लगाते हैं, ऐसा एक आता है और इसको ऐसे लगाते हैं, इसको ऐसे खोलते हैं तो यहाँ आते हैं आपको, इसको ऐसे ऐसे करके इसको लगाते हैं। तो इसमें जो क्रीम होता है, ये क्रीम आप चार दिन, पाँच दिन, छः दिन तक भी यूज़ कर सकते हैं। बर्ड्स के आँख में जो छल्ली होता है, छानी होता है, वो नहीं आता है ये वाला यूज़ करने से। एक क्रीम जैसा है, ये कोई आई ड्रॉप नहीं है, मतलब इसके अंदर एक वाइट वाइट क्रीम टाइप का है। ये भी आँख का जो भी वायरस वगैरह है उसके लिए, जो मुझे बहुत ज़्यादा बेस्ट लगा, बेस्ट।
मतलब bird's का आँख ठीक कर पाए तो कर पाए नहीं तो कुछ भी नहीं, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन bird's का आँख आँख को और ज़्यादा ख़राब नहीं करता। बट इस टाइप का जो स्टेरॉयड वाला गैटोक्विन पी या बेटनीसॉल एन टाइप का मेडिसिन, ये आँख को ठीक करता है करता है, नहीं करता है मालूम नहीं, बट आँख को बहुत ज़्यादा ख़राब कर देता है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा इस टाइप का अगर मेडिसिन आप यूज़ करते हैं जल्द से जल्द बर्ड की आँख को ठीक कर देता है, बट एक दिन दो दिन उसके बाद यूज़ मत कीजिए। <clears throat> फिर एक, एक, एक हफ्ता पाँच दिन का गैप दीजिए, फिर थोड़ा सा यूज़ कीजिए, देखिए थोड़ा थोड़ा करके उसको, आ, बट आँख को जल्द से जल्द ठीक करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा ड्रॉप का यूज़ मत कीजिए। और एक आई ड्रॉप है जो मुझे बेस्ट लगता है, <clears throat> गैटिसॉल गैटिलॉक्स डीएम, ये भी बीस पच्चीस रुपये वाला है गैटिलॉक्स डीएम। तो ये भी आई ड्रॉप बहुत अच्छा है, बट इस ये भी बहुत ज़्यादा लो पावर का है, तो एक दिन दो दिन यूज़ करने से बट इसका आँख ठीक होगा कि ऐसा कोई गारंटी नहीं है, लेकिन ये धीरे धीरे ठीक करता है बर्ड के आँख को, बट ख़राब नहीं करता आँख को, ठीक है। मतलब छानी जो होता है छल्ली वो आने नहीं देता, लेकिन ये ठीक करता है bird's के आँख को, धीरे धीरे ठीक करता है, टाइम लेता है। ये वाला आई ड्रॉप भी बहुत अच्छा है, गैटिलॉक्स डीएम। और एक आई ड्रॉप है ना, जो मैंने बताया गैटिक्विन पी, वो भी बहुत अच्छा है, बट ज़्यादा यूज़ करने से वही सेम प्रॉब्लम, छल्ली आ जाती है, छानी आ जाती है। तो यही कुछ टिप्स हैं जो आप लोगों को दिया मेरे जो जो भी प्रॉब्लम मैं फेस की इतने दिनों से आई प्रॉब्लम को लेके, मुझे ये कुछ रीज़न के वजह से आई प्रॉब्लम होता है लगता है, आप लोगों के साथ शेयर किया। आप लोगों का क्या राय है आप लोग नीचे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और बाकी यही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी ज़रूर कर देना, और Facebook page है मेरा Pet's empire, उस पर जाके फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, बर्ड सेल के लिए मतलब कि आ, मेरे पास जो जो कुछ bird's आता है, किसी भाई का कुछ बर्ड सेल करना है तो वो आता है, मेरा कोई कुछ भी कुछ चिक्स होता है तो वो सेल के लिए होता है अवेलेबल, तो उसका कुछ वीडियो हफ्ते में एक बार या दो हफ्ते में एक बार ऐसा कुछ वीडियो आएगा जिसमें बर्ड सेल के लिए होगा, तो उसमें मेरा ही कॉन्टैक्ट नंबर व्हाट्सअप नंबर डाल दूंगा मैं, किसी को अगर वो बर्ड चाहिए तो कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल कुछ नहीं है, जितना भी थी वो सब सेल हो गया है। फिर कोई येलो साइड का कुछ बच्चा हुआ है, आपका पाइनएप्पल का भी अंडा है, तो वो सब जो चिक्स होगा तो वो भी सेल के लिए आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो फिलहाल तो यही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहिए Pet's empire. जय हिंद।